ऐतिहासिक मैदान Shivaji Park में आज कांग्रेस के नेता राहुल गांधी की होने जा रही है सभा। जी हां, तिरसठ दिनों की यात्रा करने के बाद Bharat Jodo Nyay Yatra मुंबई में समाप्त हुई है और आज इस यात्रा को नाम दे दिया गया है Bharat Jodo Nyay Manjil. वो मंजिल यहीं पर Shivaji Park में खत्म हो रही है और यहां पर सभा होगी। लेकिन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने इस पर खड़ा कर दिया है सवाल और कहा है कि शिव सैनिकों के लिए आज ये काला दिन है। क्या कहना है उद्धव ठाकरे गुट की शिवसेना का, जो कि आज यहां उद्धव ठाकरे भी इस सभा में शामिल होंगे, राहुल गांधी के साथ रहेंगे और यहां पर बाला साहब का जो स्मृति स्थल है वहां पर भी साथ आने वाले हैं। आनंद जी, एकनाथ शिंदे कह रहे हैं, मतलब दूसरी जो है कह रही है कि ये आज काला दिन है क्योंकि इस मैदान में बाला साहब गरजे हैं जो कि कांग्रेस का हरदम विरोध करते रहे और आज यहीं पर राहुल गांधी की बड़ी सभा हो रही है और उसमें उद्धव ठाकरे भी शामिल हो रहे हैं।
एक देश का बड़ा विपक्ष का नेता राहुल गांधी जी के नाम से एक यात्रा निकालते हैं, भारत न्याय यात्रा। मणिपुर से यात्रा निकलती है, मुंबई के पावन धरा तक आती है। करीब करीब 6000 किलोमीटर की यात्रा जब होती है तो हम सब तो बड़े सौभाग्यशाली हैं कि इसका समापन मुंबई जैसे एक पावन धरती पर हो रहा है। वो भी कहाँ? छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से जो मैदान है वहाँ कई रैलियां हुई हैं, कई सभाएं हुई हैं। हमने तो कभी किसी सभा को कलंकित सभा नहीं कहा। आप और हम जब राजनीति करते हैं, सामाजिक जीवन और राजनीतिक जीवन में, हो सकता है कि आपके हमारे वैचारिक लड़ाई हो, आपके हमारे मतभेद अलग-अलग विषय पर हों, लेकिन किसी को इस प्रकार से नीचा दिखाना, छोटा दिखाना, इसकी उम्मीद एक मुख्यमंत्री से हमने नहीं की है। मुख्यमंत्री सबका होता है, मुख्यमंत्री प्रजा में भेद भेद भेदभाव नहीं करता, उसके लिए जो पक्ष है वही विपक्ष है। लेकिन दुर्भाग्य है कि इस समय सत्ता में ऐसे अहंकारी लोग बैठे हैं जो पार्टियों को तोड़ने और जोड़ने का काम करते हैं। महंगाई चरम पर है, बेरोजगारी चरम पर है। आज रुपए का रुपया और डॉलर में अंतर देखिए आप। जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने 2014 में आपको देश सौंपा था तो आपने बड़ी-बड़ी बातें की थी, आपने बड़े-बड़े जुमले कहे थे। आज धरातल पर कुछ नहीं है। तो इसके लिए दुख लगता है कि अगर राहुल गांधी जी इस सभा में लोगों से मिलने आ रहे हैं, खास करके एमएमआर रीजन के लोगों को आज देखना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो आप अगर नहीं आ रहे हैं तो कम से कम उन्हें कलंकित न कहिए।
मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का जो ये बयान आया है कि जो Shivaji Park में ये सभा हो रही है शिवसैनिकों के लिए काला दिवस है, क्या आपको लगता है शिवसैनिकों पे इसका कोई असर होगा?
काला दिन तो उस दिन था जब हमारी शिवसेना पार्टी को तोड़ने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने महाशक्ति का अवतार लिया था। उस दिन वो काला दिन था हमारे शिवसैनिकों के लिए। जिस प्रकार हमारे मुख्यमंत्री जी ने राजीनामा दिया और वो वर्षा से निकलकर मातोश्री आए, वो दिन हमारे लिए काला दिन था। आज तो बड़ा गरिमापूर्ण दिन है। आज तो अब नई सरकार बदलने वाली है, अब की बार भाजपा की हार, ये स्लोगन देश और राज्य में चल रहे हैं। तो आज तो बड़ा अच्छा दिन है। और आप तो अच्छे दिन नहीं दे पाए, हमारे नेता लोग मिलकर अच्छे दिन लाएंगे और केवल अपने लिए नहीं, आप सबके लिए लाएंगे, देश के लिए लाएंगे। इसके लिए उनके पेट में पीड़ा हो रही है, जलन हो रही है, इसके लिए वो अनाप शनाप बयानबाजी हो रही
आप जहां खड़े इसी के पीछे पूरा मैदान सजा है। आज यहां पर एनसीपी, शिवसेना, कांग्रेस कितनी बड़ी ताकत दिखने वाली है। मैं बात कर रहा हूं इंडिया गठबंधन की, और ये ताकत लोकसभा के चुनाव में किस तरह से सामने आएगी और कुछ बदलाव होगा?
है। आप तो इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं, मुंबई की, मुंबई में शिवसेना की ताकत के बारे में कोई उदाहरण देना पड़ेगा? शिवसेना अपने आप में मुंबई है और मुंबई ही शिवसेना है। जब अगर शिवसेना किसी लक्ष्य के पीछे लग जाए और कांग्रेस साथ में आ जाए, राष्ट्रवादी प्रकाश अंबेडकर जी, समाजवादी सब आ जाएं, तब मैदान तो क्या, शहर के शहर भी छोटे पड़ जाएंगे लोगों की भीड़ में।
पर सवाल ये, कौन सी शिवसेना, कौन सी शिवसेना, दो शिवसेना हो गई है।
असली शिवसेना, असली। मैं देश की जनता से पूछना चाहता हूं, आप सब अपने दिल पर हाथ रख के बताइए, कसम खा करके असली शिवसेना कौन सी है, और न जनता से पूछिए। चुनाव आयोग से क्या होता है, राहुल नार्वेकर के कहने से क्या होता है? ये हमारे देश की जनता जिस दिन कह देगी कि ये शिवसेना असली है, वही शिवसेना असली मानी जाएगी और आपको चुनाव में दिखा देंगे असली कौन है, नकली कौन है।
तो ये आनंद दुबे थे जिन्होंने एकनाथ शिंदे के जो है उस सवाल पर कि आज जो Shivaji Park में सभा होने वाली है वो शिवसैनिकों के लिए काला दिवस है, उस पर जो है उद्धव ठाकरे गुट के जो प्रवक्ता हैं आनंद दुबे ने जवाब दिया। मैं आपको दिखाऊं कि ये वो बाला साहब का स्मृति स्थल है और इसी के पीछे जो शिवाजी मैदान और वहां पर जो है राहुल गांधी की जो आज सभा होने वाली है, पूरा मैदान सजा हुआ है। मैं तस्वीरें यहाँ दिखाऊं कि ये जो यहाँ पर छत्रपति शिवाजी महाराज की जो है स्टैचू है, यहाँ पर राहुल गांधी आने वाले हैं, यहाँ पर जो है माल्यार्पण करेंगे, बाला का और उसके बाद यहाँ पर जो इंडिया गठबंधन का यहाँ पर बड़ी सभा होने वाली है उसको संबोधित करेंगे। तो भव्य तैयारियां हैं। अब देखना है कि इस सभा का असर लोकसभा के चुनाव में क्या होने वाला है। कैमरामैन योगेंद्र गुप्ता के साथ राजेश त्रिपाठी, ABP न्यूज़, मुंबई।